The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
तो नमस्कार दोस्तों, फिर बात कर रहे हैं हम ANAL FISTULA की। ANAL FISTULA, देखिए एनस आपके रेक्टम के बाहर आने वाली ओपनिंग है जहां से आपकी लैट्रिन, आपके स्टूल बाहर निकल रहे हैं आपके, आपकी बॉडी से। यहां पर कुछ प्रकार की बीमारी हो सकती है और कई बार उसमें कंफ्यूजन हो जाता है। आज हम आपको बताएंगे उनमें डिफरेंस क्या है और ANAL FISTULA का बेसिक क्या है। ANAL FISTULA आ, से अलावा और भी एक ऐसी बीमारी होती है, नंबर वन होती है हिमोरॉइड्स यानी पाइल्स यानी बवासीर। बवासीर यानी खून की नसें सूजी हुई हैं वहां पर, और ये सूज जाती हैं ज़्यादातर कब्ज के वजह से। कब्ज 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 यानी कॉन्स्टिपेशन। कॉन्स्टिपेशन सख्त सख्त स्टूल रगड़ रगड़ के जाते हैं, रगड़ रगड़ के जाते हैं तो खून की नसें वहां पे सूज जाती हैं, सूज सूज के लटक जाती हैं, लटक लटक के खून बहता है। पाइल्स, पाइल्स का वीडियो अलग है, वो देख सकते हैं। उसके अलावा दूसरी बीमारी होती है वहां पर फिशर। फिशर मतलब जब सख्त सख्त स्टूल्स जा रहे हैं और वो इतने बड़े हो जा रहे हैं तो वो इतना बड़ा, इतने ताकत लगा के जब जाते हो तो लैट्रिन का रास्ता जो ना ऐसा करके ऐसा खुलता है, ऐसा खुलता है और ऐसा यहाँ से क्रैक हो जाता है, ऐसा खुल खुल के क्रैक हो जाता है। क्रैक जो आता है वहां से ब्लीडिंग हो सकती है, उसको बोलते हैं फिशर। फिशर क्रैक अंदर तक हो सकता है, लैट्रिन के रास्ते में कई एक दो सेंटीमीटर तक आगे कई बार लंबा लंबा होता है, तो फिशर, फिशर यानी क्रैक। उसके अलावा भाई साहब उधर इन्फेक्शन हो सकता है, पस भर सकती है कहीं कहीं बगल में, इधर में, इस्चोरेक्टल एब्सेस यहाँ वहाँ, राइट, उसको बोलते हैं एब्सेस। एब्सेस के अलावा बहुत कुछ हो सकता है, कैंसर भी हो सकता है। तो एनस में बहुत सारी बीमारी होती है। या बात करेंगे हम, अगर बात करेंगे फिस्टुला की, तो फिस्टुला क्या है? ANAL FISTULA एक medical टर्म दिया है, ऐसा एक इन्फेक्टेड टनल बनी हुई है जो आपके चमड़ी को, आपके स्किन को, आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट यानी कि एनस के अंदर का पार्ट, अंदर एनस, एनस बंद करके रखता है, ऐसा बंद रहता है मस्त, अंदर का पार्ट कनेक्टेड नहीं रहता, बाहर खुला नहीं रहता, लेकिन वो बाहर से एनस को कनेक्ट करके रखा हुआ है। एनस के अंदर जो रेक्टम जो उसको कनेक्ट करके रखा हुआ है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, चाहे रेक्टम हो चाहे वो और अंदर तक कहीं पे बना हो। ज्यादातर ऐसा फिस्टुला इन्फेक्शन की वजह से होता है। Most anal fistula are because of an infection which starts from an anal gland. This infection will result in an abscess. मतलब वहां पे हो रहा है पहले एनल, एनल ग्लैंड जो कि नॉर्मल म्यूकस बनाते हैं, उसके अंदर इन्फेक्शन, वहां से बन गया पस भर भर के एब्सेस। एब्सेस एनल ग्लैंड में ड्रेन होते होते स्किन में भी ड्रेन हो गया, बाहर फट फट के निकल गया। तो यहां से एनल ग्लैंड वहां, वहां कनेक्टेड है, वहां से स्किन में कनेक्ट हो गया, वहां से स्किन में, यहां से ये एनल ग्लैंड ने बना दिया फिस्टुला। अब <clears throat> कई बार ये अपने आप बन जाता है सर जी, कई बार ये अपने आप बन जाता है, मतलब फिस्टुला बन गया। कई बार ये ऐसा होता है कि इतना बड़ा सा पस है, इतना पस है और पस में हमने चीरा मारा, हमने सुई डाला, हमने चीरा मार के निकाल लिया, तो चीरा मारने के बाद वहां से एक ओपनिंग जो है पूरी तरह टाके मारने के बाद पूरा नहीं भरा, एक फिस्टुला रह गया। तो ये वहां पे ऑपरेशन के बाद भी हो जाता है स्किन का। तो फिस्टुला बन जाता है, टनल बन जाती है जो स्किन को आपके लैट्रिन के अंदर वाले रास्ते से कनेक्ट कर रही है। That is called ANAL FISTULA.
<coughs> So this is anal fistula. और इस ANAL FISTULA के लिए आपको अल्टीमेटली अगर ये खुद से नहीं भर रहा है तो आपको भैया ऑपरेशन की ही ज़रूरत पड़ेगी। सो, याद रखिए anal fistula is a very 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 common finding, ज़्यादातर जहां पर एनल सर्जरी हुई हो, एब्सेस हुआ हो, तो अगर आपका एनल हाइजीन अच्छी नहीं है तो ज़्यादा ये दिक्कत हो जाती है फिस्टुला की, एक छोटा सा टनल बन जाता है जो प्रॉब्लम करता है, राइट। सो कॉजेज हमने बता दिया, एक तो इन्फेक्शन हो रहा है वो एनल ग्लैंड में, इसके अलावा कुछ लोगों को और भी कारणों की वजह से ANAL FISTULA हो सकता है, जैसे कि इन्फ्लामेटरी बॉवल डिजीज है, क्रॉन्स डिजीज है, वो वहाँ फिस्टुला बना दे। किसी को कोई चोट लगी है, चोट के बाद बन गया, tuberculosis, sexually transmitted diseases, radiation, या फिर डर्मिक, डर, डर्विक्युलाइटिस करके होता है, डर्विक मतलब एक छोटा सा पाउच बन गया इंटेस्टाइन में जो इन्फ्लेम हो गया, भरता गया भरता गया और वही फिस्टुला बन गया। या फिर कभी-कभी कैंसर के वजह से भी फिस्टुलाज बन सकते हैं। अगर कभी फिस्टुला हो गया तो बार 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 एब्सेस बन सकते हैं, फ्रीक्वेंट एब्सेसेस बनेंगे, बार बार पेन होगा लैट्रिन के आसपास जगह पे, कभी कभी खून आएगा लैट्रिन में, कभी गंदा पस आ सकता है लैट्रिन में, सो स्मेली लैट्रिन आएगी, इरिटेशन होगी, खुजली होगी, पेन आएगा बॉवल मोशन के साथ में, ब्लीडिंग हो सकती है और कभी-कभी बुखार और इन्फेक्शन के प्रॉपर सिम्टम भी आ सकते हैं। अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको फिर इन्फ्ले-, इन्फ्लामेशन के लिए एंटीबायोटिक्स लेना पड़ सकता है और डायग्नोसिस के लिए देखिए नीचे से एग्जामिनेशन की जरूरत पड़ती है। उसके लिए एक सर्जन, एक <clears throat> सर्जन करते हैं आपका डायग्नोसिस, doctor आपका एग्जामिनेशन करते हैं एनल एरिया का, वो देखते हैं आपकी एनल ओपनिंग को, फिस्टुला की ओपनिंग को, और वो देखने वो कितना डीप है उसको देखने के लिए कभी-कभी प्रोबिंग भी कर सकते हैं, कभी-कभी ड्रेनेज भी कर सकते हैं। कई बार कुछ फिस्टुला डायरेक्ट स्किन के ऊपर नहीं दिखते हैं, इन केस में फिर आपको एडिशनली टेस्ट करने पड़ते हैं। कभी-कभी एनोस्कोपी, एनोस्कोपी मतलब एक कुछ इंस्ट्रूमेंट होता है जो लैट्रिन के रास्ते में एनस में डाल के उसको खोल के देखा जाता है, एनोस्कोपी बोलते हैं। कभी-कभी अल्ट्रासाउंड किया जा सकता है, एमआरआई किया जा सकता है फिस्टुला की ट्रैक्ट को देखने के लिए कहां से कहां जा रही है और कितनी बड़ी है, कहीं कोई एब्सेस का पॉकेट तो नहीं है। इसके लिए अल्ट्रासाउंड पहले, फिर अगर अल्ट्रासाउंड में डाउट लगता है तो एमआरआई किया जा सकता है। कभी-कभी इसको डायरेक्ट खोल के ऑपरेट किया जाता है, ऑपरेट करके अंदर से ऑपरेट करके डायरेक्ट एग्जामिन किया जा सकता है एनेस्थेसिया में कि भाई ये फिस्टुला ही है, कोई एब्सेस नहीं है, कोई कैंसर नहीं है, बड़ा सा चीज़ है और इसको निकालनी पड़ेगी। अगर फिस्टुला मिलता है इनमें से किसी भी डायरेक्ट एग्जामिनेशन में या अल्ट्रासाउंड में या इन सब में, तो हमें फर्दर टेस्ट कर सकते हैं कि क्रॉन्स डिजीज तो नहीं है, अल्सरेटिव कोलाइटिस तो नहीं है। 25% जिनको क्रॉन्स डिजीज है, क्रॉन्स डिजीज जिनको है, अल्सरेटिव कोलाइटिस, 25% लोगों को फिस्टुला होगा।
मतलब आपको अगर फिस्टुला है तो 25% चांस है आपको क्रॉन्स डिजीज, सिंपल। तो क्रॉन्स डिजीज का टेस्ट करना पड़ेगा, तो एडिशनल ब्लड टेस्ट होंगे, कभी-कभी कोलोनोस्कोपी अंदर तक जाके देखते हैं, अंदर से ट्यूब डाल के कहाँ कहाँ अल्सर है, है कि नहीं है, कोई गांठ तो नहीं है, कोई कैंसर तो नहीं है, एक्सरे किया जाता है, राइट। और कोलोनोस्कोपी एक फ्लेक्सिबल ट्यूब है जिसमें ऐसे करके एक, एक ट्यूब डाली जाती है लैट्रिन के रास्ते से ऊपर, धीरे धीरे ऊपर जाके देखा जाता है कि वहां पे क्या है। अब अल्टीमेट बात आती है सी सर्जरी। ज़्यादातर, ज़्यादातर फिस्टुला जो थोड़े दिन भी रह जाए तो अपने आप या तो फिस्टुला अपने आप भर जाएगा या फिर सर्जरी होगी। थोड़े दिन भी रहते हैं तो ज़्यादातर केसेस में सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। सर्जरी होती है आ, एक कोलोन रेक्टर एक सर्जन के थ्रू। सर्जरी का गोल होता है कि ये जो फिस्टुला बन गया है वो बंद किया जाए और साथ में जो एनस के आसपास मसल्स हैं, स्फिंक्टर मसल होती हैं जो एनस को मदद करती हैं लैट्रिन को हम जब रोक लेते हैं उस टाइम पे, वो मसल्स रोकने वाली दवा होती है ना, वो उस मसल्स को या रिलैक्स करते हैं, रिलैक्स वाली मसल्स को वहां पे सही रखने की, क्योंकि नहीं तो क्या हो जाएगा अगर वहां कुछ भी डैमेज हो गया वहां पर तो लैट्रिन बिना कंट्रोल के निकल जाएगी। नोबडी वांट्स दैट. वैसा कौन चाहेगा कि बिना कंट्रोल के जब आया प्रेशर निकल जाए कहीं भी, कहीं भी, कभी भी। सो, वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सर्जरी का और वही साइड इफेक्ट हो सकता है अगर सर्जरी में कुछ गड़बड़ हो जाए। So fistula in which there is no और लिटिल स्फिंक्टर मसल इन्वॉल्व, उसमें डायरेक्ट ऑपरेशन कर लिया जाता है। अगर स्फिंक्टर मसल के थ्रू जा रहा है तो अलग है, फिर स्फिंक्टर मसल के थ्रू जा ही नहीं रहा, अलग से कहीं है, तो फिस्टुलेक्टॉमी होती है, पूरा फिस्टुला काट के निकाल लिया था, खत्म, बात खत्म। स्किन और मसल जो होती है टनल के आसपास उसको कट करा जाता है, आ, उसको कट ओपन किया जाता है, उसको कन्वर्ट किया जाता है एक टनल से एक ओपन ग्रूव में, और ये क्या होता है, ये अपने आप धीरे से भर जाता है, ओपन ग्रूव में टनल से ग्रूव बना दिया जाता है, वो भर जाता है, ठीक है। अगर कॉम्प्लेक्स फिस्टुला है जिसमें के मसल्स इन्वॉल्व है, आपके जो स्फिंक्टर मसल्स हैं, तो फिर उसमें, या फिर कोई मान लो उसमें एब्सेस भी है अंदर, तो उसमें फिस्टुला के पहले फिस्टुला को काट के फिर उसके बाद में एब्सेस को निकाल के उसमें ड्रेन डाल दिया जाता है कि ड्रेन यानी एब्सेस बाहर बाहर आ जाए, पूरा का पूरा पस, पूरा का पूरा जो इन्फेक्शन है वो ठीक हो जाए। ऐसा पाँच छः हफ्ते तक उसमें से सेटन बोलते हैं उसको ड्रेन करने के लिए, उस सेटन को प्लेस किया जाता है, फिर एक सेकंड ऑपरेशन करके सेटन को निकाल के पूरा पक्के से क्लोज कर दिया जाता है। तो यह फिस्टुला होती है या एडवांस्ड फ्लैप प्रोसीजर बोल सकते हैं। फिस्टुलेक्टॉमी में फिस्टुला, फिस्टुला को निकाल के एक ग्रूव बनाया जाता है। फ्लैप प्रोसीजर में फिस्टुला को निकाल के फिस्टुला के ऊपर एक फ्लैप या पीस ऑफ टिश्यू जो आपके रेक्टम से निकाला जाता है वो निकाल दिया, एक ट्रैप डोर जैसा जो उसको बंद कर दे, फिस्टुला बने ही ना, एक डोर जैसा बना दिया जाता है। और एक लिफ्ट अप प्रोसीजर भी होता है जिसमें कि जो स्किन है जो फिस्टुला के ऊपर है उसको ओपन किया जाता है और <clears throat> स्फिंक्टर को स्प्रेड करके फिस्टुला को टाई कर दिया, फिस्टुला को बांध दिया जाता है, तो फिस्टुला की ओपनिंग ही खत्म।
ये भी होती है ऑपरेशन। तो कौन सा आपके काम आएगा कौन सा नहीं आएगा ये आपको आपके सर्जन बताएंगे। आपने अपने गैस्ट्रो सर्जन से बात करनी है। इसके अलावा क्रॉन्स डिजीज़ है तो उसको ठीक करना पड़ता है। क्रॉन्स डिजीज़ के केस में नया नया treatment, स्टेम सेल treatment भी आ चुके हैं जो डायरेक्ट फिस्टुला के अंदर डाला जा सकता है। कोलोरेक्टल आपके सर्जन आपको बताएंगे इस बारे में, अवेलेबिलिटी के बारे में एंड ऑल। फिस्टुला की सर्जरी यूजुअली उसके लिए भर्ती नहीं होना पाता, आप आते हो, आपको ओपीडी में अपने ओटीपी ने लिटा के पाँच दस मिनट में करके भेज दिया जाता है। तो बहुत सिंपल सा चीज़ है, उसके आपको कोई एडमिट नहीं होना पड़ता, कुछ नहीं, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा बड़ा है, कॉम्प्लिकेटेड है, तब फिर कुछ समय के लिए, शॉर्ट टाइम के लिए, एक दो दिन के लिए, एक आध दिन के लिए अस्पताल में रहना पड़ सकता है, वरना नहीं। So that is all about fistula which you ever need to know, which you will ever be explained in such depth. So thank you so much for watching. I hope आपको समझ में आया हो। और कई बार फिस्टुला को मल्टीपल ऑपरेशंस की ज़रूरत पड़ जाती है, तो आपको अपने एनल हाइजीन रखना है, साफ सफाई रखनी है भैया, कॉटन की अंडरवेयर पहनिए, गीला मत रखिए, सूखा सूखा रखिए, पाउडर डाल सकते हो वहाँ पे अपना candid dusting powder, fungal infection मत होने दीजिए, बथेरी चीज़ें हैं आपको हाइजीन के लिए, right. So follow complete hygiene principles. Thank you so much for watching. Please share the video, please share with everyone. ये बहुत important topic है, I cannot share enough, I cannot stress enough. I'm Dr. Paramjeet, you're watching Dr. Education. Stay connected, stay healthy.